नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर निधी है और मैं आईवेफ कंसाल्टेंट हूँ, नोवा आईवेफ पतना में आज हम बात करेंगे बीमाई और इसे होने वाली इफेक्ट आपकी फर्टिलिटी पर BMI यानि Body Mass Index आपके शरीक के वजन पर निर्भर करता है और इसका असेस्मेंट आपके फर्टिलिटी के असेस्मेंट के लिए जरूरी है High BMI यानि आपका वजन जादा होना या Low BMI बने आपका Underweight होना ये दोनों ही आपकी फर्टिलिटी के लिए हानिकारक है High BMI या Low BMI होने से आपके शरीक के Sex Hormones का Disregulation हो जाता है मतलब hormonal imbalance होने की समस्या रहती है जिसकी वज़े से आपके Menstrual Cycles भी Regular नहीं हो सकते हैं और इसी वज़े से आपका Ovulation भी हम पर हो सकता है मतलब अंडे समय पे बनेंगे नहीं समय पे आपके रप्चर करेंगे नहीं और इस वज़े से आपका भी Fertility Problem Face कर सकते हैं यदि आप Over Weight है तो आप 5-10% भी अगर exercise या योगा के मादियम से अपना वज़न घंटा लेते हैं तो आपको अपनी Fertility में तुरंत ही सुधार महसूस होगी यदि आप Low BMI है तो Diet Improvement से आप अपना हलका सभी BMI अगर increase कर सके तो यह आपके लिए बहुत ही मदद करने वाला साबित होगा धन्यवाद